इस बहुती मज़दार कहानी की शिर्वात होती है वेडी नाम की एक लिड़की को दिखाते हुए जो कि फॉरेस्ट में आकर एक चिडिया को मारने की कुशिश कर रही थी लेकिन कुछ समय बाद वेडी को बहुती ज़दा दया आने लगी और वो उस चिडिया को अपने पास बुलाती है लेकिन वो चिडिया वहां से तुरंत उड़ जाती है थोड़े देर में वेडी के पास उसकी मदर नैसी आ जाती है जिसने की उसे साबासी देते हुए ये कहा ये अच्छा हुआ तुमने उस पक्षी को नहीं मारा क्योंकि इससे हमारा पेट नहीं बरने वाला और हमने ऐसी अपनी बिटी वेडी को लेकर फॉरेस्ट के अंदर चली गई धरसल ये वो क्रिटिकल समय था जहां पर सिविल वार चल रहे होते हैं रिसोर्सेस इतने कम हो चुके होते हैं कि इनसानों को किसी भी तरीके से जीना पड़ रहा था इने सारी चीजों की बीच उस पूरी जगह पर एक प्राइविट और्गनाइजेशन फॉर्म होती है इस प्राइविट और्गनाइजेशन का काम था कि दुनिया में जितनी भी बच्चे बच्ची वे हैं जो कि 7 साल से 18 साल के होते हैं वो उन्हें पकड़ कर एक एडवांस फैसिलिटी के अंदर रख देते थे वहीं पर उन सारे बच्चों को बढ़ा किया जाता था और उन्हें स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती थी ताकि वो आगे चलकर पूरे इन्वायर्मेंट को अच्छे से कर सके और इंसानी सब्बता को आगे बढ़ाएं लेगिन यहां पर नैसी बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि कोई भी उसे अपनी बेटी से अलग करे इसे लिए उसने वेडी को आज तक उस फैसिलिटी वालों को सौपा ही नहीं और वो उसे हमेशा के लिए छुपाते हुए वेडी के साथ जंगलों में घूम रही है यानि कि अगर उन प्राइवेट औरग्रेशन वालों ने वेडी को देख लिया तो वो उसे जबरदस्ती अपने साथ लेकर जाएंगे यही डर नैसी को लगा रहता इसलिए वो एक जगब पर ज़्यादा नहीं रुखती और लगातर उसे लेकर कहीं दूर जाते रहती है अब यहां रास्ते में चलते हुए वेडी का पैर एक ट्रैप के अंदर फस गया था उसे बहुत ज़्यादा पेन हो रहा होता है इसलिए नैसी तुरंटी जाकर उसे वहां से आजाद कर रही थी कैसे भी करके वो उसका बलड रोग देती है और एक सीब जगब पर चरी जाती है उसका इलाज करने के लिए नैसी के पास तो एक खराब वैन मौजू थी जिसके अंदर वो अपने राते गुजारते थे अब वेडी को चोट लगने के कारण उसे आराम की जरुत होती है इसलिए वो लगातर वहीं पर सोई हुई थी तभी अचानक नैसी को आस्मान में कुछ आवाजे आने लगी जो और कुछ नहीं बलकि उसी प्राइवेट अर्गनाजिशन का एक ड्रोन होता है जिनका काम था उन सारी बच्चों के बारे में पता लगाना जो अभी तक जिन्दा है नैसी बिलकुल भी नहीं चाहती थी कि इन AI रोबोट्स को मेरी बेटी के बार में पता चले और ये लोग वैडी को मुझसे अलग कर दे इसलिए नैसी तुरंती एक गन लेकर बाहर निकलती है और उस ड्रोन की उपर फायर करने लग जाती है उसने देखते ही देखते पूरी तरीके से ड्रोन को खत्म कर दिया था और अब वो मौका रहते वैडी को वहाँ से लेती है और कहीं दूर फॉरस्ट में चली जाती है वो लगातार चलते हुए एक नाओ के रास्ते से शहर में पहुँच जाती है यहाँ शहर पूरी तरीके से खाली हो चुका था क्योंकि आदिसे जादा लोग सिविल वार में मारे गए होते हैं और जो बचे हैं वो अपनी घरों के अंदर ही रहते थे फिलाल के लिए नैसी अपनी बेटी के मुँपर मास्क लगा देती है ताकि कोई उसे आइडेंटिफाई ना कर पाए और जिसके बाद वो लगातार शहर के अंदर जाने लेगी तब ही अचानक नैसी के सामने एक आदमी आ जाता है जो कि वैडी को देखकर चिलाने लगा था लेकिन नैसी उसे समझाती है कि प्लीज जादा चिलाओ मत क्योंकि इससे मेरी बेटी को खत्रा हो सकता है वो आदमी ये बाद जानने के बाद एकदम शान्त हो गया और फिर अपने बेटे ट्रे को भी उनसे मिलवाता है क्योंकि वो भी नहीं चाता था कि प्राइवेट और्गनाजेशन वाले उसके बेटे को भी लेकर जाए इसलिए उस आदमी ने नैसी और वेडी के बारे में किसी को नहीं बताया वो तो उल्टा उन्हें रहने के लिए शेल्टर देता है जिसके बाद नैसी अपनी बेटी के साथ वहीं पर एक रात गुजारने लगी थी यानि कि इस वक भी काफी अच्छे लोग जिन्दा हैं जो दूसरी लोगों की बिना किसी मतलब के मदद करते थे लेकिन इसकी सचाई तो हमें आगे चलकी ही पता चली अब सुबा होने के बाद वैडी ट्रे के पास आती है जो कि किसी अंजान चीज को लगातर देख रहा था वैडी बे जब उस जगर पर आ जाती है तो पता चला कि ये तो एक ड्रोन है जो कि दीरे दीरे एक्टिवेट हो रहा था वैडी और ट्रे तो लगातार उसे देखकर वहाँ से भागने लगे होते हैं क्योंकि ये अथोरिटीज वालों का होता है और अगर उन्हें पता चल गया तो यहाँ पर कई सारे आफिसर्स आ जाएंगे वैडी तुरंती अपनी मदर को चिलाती है जिसे कि नैसी वहाँ पर आकर उसे बचा कर अंदर लेकर चली गई थी लेकिन ट्रे को कुछ समझता ही नहीं कि वो इस कंडिशन में क्या करे इसलिए अब थोड़े ही देर के अंदर अथारिटी वाले वहाँ आकर ट्रे को पकड़ लेते हैं ट्रे के फादर उनसे रिक्वेस्ट कर रहे थी कि प्लीज मेरे बेटे को छोड़ दो लेकिन वो किसी के नहीं सुनने वाले और अब ट्रे को उनके साथ अथारिटी के अंदर जाना ही पड़ता है नैसी बिल्कुल भी नहीं चाती थी कि उसकी बेटी उससे अलग हो इसलिए वो अपनी बेटी को लेकर लगातर आगे बढ़ने लगी लेकिन वेडी के पहर पर जो चोट लगी होती है उससे खून निकलना स्टार्ट हो गया था और उसका इलाज यहाँ पर तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता इसे रिजन की वज़े से नैसी एक बहुत ही बड़े मार्केट में आ गई इस मार्केट के अंदर एक भी बच्चा दिखाई नहीं दे रहा होता क्योंकि उन्हें अथोरिटीज में ट्रांसफर कर दिया गया था तब ही हम पॉल लाम के एक लड़की की वीडियो देखते हैं जो कि नैसी के फ्रेंड का ही बेटा था पॉल को रिसेंटली अथोरिटी में ट्रांसफर किया गया होता है इसलिए वो सारे बच्चों को बोल रहा था कि तुम्हें यहां पर आ जाना चाहिए क्योंकि इस जगा पर हमारे लिए सारी फैसिलिटी उपलब्द हैं और हमारी जिंदी की यहां पर सबसे बेस्ट होगी यह सारी चीजे नैसी को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूस कर रही थी इसलिए वो तुरन थी अपने उसी दोस रॉबर्टा की पास चली जाती है रॉबर्टा इतने समय बाद नैसी को देखकर काफी खुश हो गई और उसे अपने घर के अंदर बुला लिया रॉबर्टा भी देखती है कि वेडी की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है उसके पैर में जो चोट लगी है वो यहाँ पर बिल्कुल भी ठीक नहीं हो सकती इसलिए अप सारी चीजे अनलाइस करने के बाद रॉबर्टा ने नैसी को एडवाईस दी कि तुम्हें अपनी बेटी वेडी को फैसिलिटी के हवाले कर देना चाहिए क्योंकि उसके पैर में जो चोट लगी हुई है वो यहाँ तो ठीक नहीं हो सकती और तो और तो मारी बेटी की जिंदेगी उस फैसिलिटी में सबसे अच्छी होगी क्योंकि वहाँ सारी रिसोर्सेस मौजूद है पर नैसी कहती है कि अगर मैंने अपनी बेटी को भेज दिया तो मैं उससे कभी नहीं मिल पाऊंगी रोबटा ने उसे समझाते हुए कहा कि तुम्हें अपनी बेटी के फ्यूचर के लिए खुद को सेक्रिफाइस करना ही होगा नैसी बहुत ही ज़्यादा रोने लगी और काफी ज़्यादा सोचती है कि वो क्या करे तब जाकर यहां नैसी ने डिसाइट कर लिया था कि वो अपनी बेटी की खुशी के लिए खुद की खुशिया मार देगी यानि कि वो authority के हवाले करने के लिए तयार थी नैसे तुरंती बाहर निकल कर एक officer को कहती है कि अंदर एक लड़की मौजूद है तो तुम जाकर उसे पकड़ लो और अब अगले ही moment में ऐसा करने के बाद officer तुरंती वेडी को जाकर पकड़ लेते हैं और authority में transfer करने लग जाते हैं नैसे इस बात से बहुत ही ज़्यादा रोने लगी थी कि आज की बाद वो अपनी बेटी से कभी नहीं मिल पाएगी अब इस पूरी सीन के बाद 10 महीने बीच जाते हैं नैसे अपनी बेटी के बिना बहुत अकेली हो गई थी और उसकी life इदम नॉर्मल चल रही होती है वो सुबर सुबर मार्केट में निकल जाती कुछ मसाले के सामान बेचने के लिए ताकि उसे कुछ पैसे मिल सके लेकिन फिर भी नैसी को वेडी की लगातर याद आती रहती है कि वो कैसी होगी और उसके घाव ठीक हो चुके होंगे की नहीं अब हमें यहां रॉडी नाम का एक आदमी दिखाया जाता है जो कि नैसी के साथ आकर थोड़ा flirt कर रहा था उसे पता होता है कि नैसी का husband मर चुका है और उसकी बेटी authorities के पास है इसलिए रॉडी ट्राइ कर रहा था कि वो नैसी को impress करे लेकिन नैसी उसे साफ साफ मना कर देती है तब जाकर रॉडी ने कहा कि तुमा काम खतम करने के बाद मेरे साथ क्लब में आना मेरे पास तुमें बताने के लिए एक बहुत ही important चीज है जो तुमारी बेटी से related हो सकता है नैसी इस बात के लिए मान जाती है और अब वो अपना काम करने चली गई थी वो एक बहुती बड़ी जगह पर आ जाती है जहां पर वो अपनी बेटी के लिए एक डॉल रख रही थी क्योंकि उसी तरीकी से सारे पैरेंस ने अपने बच्चों की आकरी निशानी के तौर पर सारी चीजे रखी वी होती है अब नैसी तुरन थी उस क्लब में चली गई रॉडी से मिलने के लिए रॉडी यहां पर नैसी को एक important बात बता रहा था कि हाली में मेरे एक फ्रेंड को उस facility में citizen shift मिली है कुछ पैसों के बदले और वो अपनी जिन्दिगी वहाँ आराम से जी रहा है तो अगर तुम चाहो तो हम authority के अंदर citizenship ले सकते हैं जिसके बाद तुम वहाँ अपनी बीटी के साथ आराम से रहना इसके लिए सिर्फ हमें कुछ पैसे लगेंगे और contacts लगेंगे जिससे के हमें वहाँ की citizenship मिल जाए नैसे इस बात से बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है और वो roddy पर भरुसा भी करने लगी थी उसने तो roddy को इन सारी चीज़ों के लिए हाँ कर दी थी जिसके बाद roddy अपने contact से इन सारे process को आगे बढ़ाने लगा अब यहां हमें उस facility के अंदर वैडी को दिखाया जाता है जो कि अपनी जिंदिगी अच्छे से काट रही थी लेकिन ये सारी चीज़े होने के बावजूद भी वैडी को अपनी मदर के पास जाना था इसलिए वो एक कागच की उपर इस पूरे base cam से बाहर निकलने का नक्षा बनाने लग जाती है उसे जब भी मौका मिलता वो उसे include कर देती ताकि बाहर निकलने में मदद हो लेकिन अब वैडी तुरंती सोने चली गई क्योंकि वहां का warden उने देखने आ गया था वहीं दूसरी तरफ हमें नैसी को दिखाया जाता है जो की एक बहुत ही बड़ी field के उपर चल रही थी तब ही अचानक उसे एक घोड़ा दिखाई दिता है इसलिए वो उसके पास जाकर उसे पकड़ लेती है थोड़ावार आगे जाने के बाद नैसी ने देखा कि एक पेड़ के नीचे आदमी बैठा हुआ है जिसका नम चारली था उस चारली ने बहुत सारे बच्चों को अपने पास बुलाया और उसे लेकर कहीं दूर जाने लगा यहां नैसी को लग रहा होता है कि सायद चारली उन बच्चों को चोट पहुचाने या फिर किड्नैप करने की कोशिश कर रहा है इसलिए वो तुरंती भागते वे वहाँ पर गई और चारली को बहुत जोर से पकड़ लिया वो तो सारे बच्चों को बोल रही थी कि तुम यहां से भाग जाओ मैं इसे पकड़ लूगी लेकिन तभी पीछे की तरफ से लियो नाम का एक आदमी नैसी को पकड़ कर उसे बेहोश कर देता है नैसी को तो अंदाजा ही नहीं था कि उसे कहां लेकर जाया जा रहा है थोड़ी देर बाद जब उसे होश आया तो वो एक टेंट में अपनी आखे खोलती है नैसी के सामने तो बहुत सारी लोग मौजूद थी जो उसे लगातर घूरते ही जा रहे होते हैं वो नैसी से पूछ रहे थे कि आखिर तुम कौन हो और कहां से आई हो जब नैसी ने इसका जवाब दिया कि मैं वेस्ट डायरेक्शन से आई हूँ तब वो सभी लोग काफी ज़्यादा शौक हो गए वो बहुती ध्यान से नैसी को देखने लगे थे नैसी को इन सारी चीजों से बहुत ज़्यादा अनकोंफिटेबल होता है इसलिए वो वहाँ से जाने लेगी पर तब ये एक बूड़ी औरत नैसी को रोकटी वे बताती है कि वेस्ट डायरेक्शन में एक ऐसा प्लेस मौजूद है कि इतनी रात में वो कहीं नहीं जा सकती इसलिए अब नैसी के वहीं रुपने का इंतिजाम कर लिया जाता है लियो ने तो उसके लिए बिस्तर भी लगा दिया था जहांपर नैसी तुरंथी सो गई क्योंकि वो पहले से काफी ज़्यादा ठक चुकी होती है अब यहां आदी रात में नैसी को नीन नहीं आ रही थी इसलिए वो खड़ी होकर हर टेंट को चेक करने लगी तब उसे एक टेंट के अंदर कई सारे बच्चे दिखाई देते हैं जो अभी भी वहां मौझूद थे यानि कि इन बच्चों को अभी तक फैसलिटी वाले पकड़ कर नहीं लेकर गए हैं थोड़े ही समय के अंदर वहां पर और भी सारी लीडिस दा जाती हैं जिन्होंने जब नेसी का चेहरा देखा तो वो पूछ लेगी कि तुम्हारी बेटी भी फैसलिटी वाले लेकर चले गए हैं कि नहीं क्योंकि इन सारे बच्चों को देखकर नेसी को अपनी बेटी वेडी की याद आ रही थी वो सबी नेसी को कहने लगे थी कि अगर तुम चाहो तो हम सब मदद कर सकते हैं तुम्हारी बेटी को वहां से निकालने में लेकिन नेसी तो कह रही थी कि उसकी बेटी फैसलिटी के अंदर सुरक्षित है उसे सारी रिसूर्सेस मिल रहे हैं और उसकी जिन्देगी अच्छे से चलेगी लेकिन तब जाकर उस बूड़ी औरत ने एक रियालिटी बताई वो कह रही थी कि भले ही और्गनाजेशन वाले बच्चों का अच्छे से खयाल रखते थे लेकिन वो उनका mind wash कर देते जिससे कि वो बच्चे अपने mom and dad को भूल जाते और एक समय के बाद जब वो बड़े हो जाएंगे तो उनका army में as a soldier use किया जाएगा जो कि advanced humans होंगे और उनके दिमाग में special skills मौझूद होंगी जो नॉर्बन इंसानों से काफी आगे निकल चुके होंगे यही reason होता है कि इन लोगों में कोई भी अपनी बच्चे को organization में नहीं भीजना चाता था नेसी इस बात से बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाती है और उसे अपने decision पर शक होने लगा था वो अब किसी भी तरीके से चाती थी कि वो अपनी बेटी को बचा ले इसलिए अब लियो कहने लगा कि तुम हमें यहां से निकलने में मदद करो और उस west direction में लेकर चले जाओ और इसके बतले हम तुम्हारी बेटी को organization में से सही सलामत बाहर निकलने में मदद करेंगे नेसी को यह सही लग रहा था इसलिए उसने वो deal fix कर ली यानि कि वो उन सभी की मदद करेगी अब हमें यहां पर facility के अंदर वेडी को दिखाया जाता है जो कि अपने मदर को बहुत ज़्यादा याद कर रही थी और उसे वहाँ पर जाना था लेकिन वो facility से कैसे निकले उसे कुछ समझता ही नहीं तब वेडी को सामने की तरफ वही पक्षी दिखाय दिया जिससे कि वो पहले पकड़ने की कोशिश कर रही थी एक बार फिर से वेडी उस पक्षी के पास जाती है तब वो उड़ नहीं रहा था यानि कि वो पक्षी भी कहीं न कहीं वेडी को पहचान पा रहा है वेडी इस बात से थोड़ा सा कुश हो जाती है कि बाहर की तरवी उसकी अच्छी दुनिया है इसलिए अब रात होने पर जब सबी लोग सो गए थे तो वेडी धीरी से उठ जाती है वेडी ने जिस हिसाब से मैप बनाये थे उसी हिसाब से वो बाहर निकलने की कोशिश करने लगी मैप के अकॉर्डिंग उसने सब कुछ मार करके रखा था कि कितनी बज़े कौन से सैनिक वहाँ पर होते हैं यानि कि उसने जो भी किया है उसकी सजा उसे मिल कर रहेगी अब यहाँ वेडी अपने बिल्डिंग के अंदर आने लग जाती है ताकि वो अपना सारा सामा निकठा कर सके लेकिन उसने नोटिस किया कि कई सारे लोगों की जानी चली गई है और वो लगातर मरते जा रहे थे वहाँ पर रॉडी भी होता है जो काफी रो रहा था और अब नैसी के वहाँ आते ही रॉडी उसे एक मास पैना देता है और बताता है कि यहाँ पर बहुत ही खतरनाक वाइरस फैल रहा है इसलिए अब फैसलिटी के कई सारे सोलजर्स हम सभी को पकड़कर एक वैन में भर रहे हैं जो कि यहाँ से बाहर लिखे जाके हमें जान से मार देंगे इसलिए अब हम सभी लोगों को काफी बच कर रहना पड़ेगा नैसी अब अपने मुँपर मास लगा कर रोडी के साथ आगे बढ़ने लगी साथ में वो अपनी बहुत ही पुरानी दूस रोबर्टा को भी ले लिती है इसलिए वो तीनों लगातार फैसलिटी की तरफ बढ़ने लगे थे जहां पर नैसी अपनी बेटी को बचा सके पर उनका लक्ष शायद इतना जादा अच्छा नहीं होता क्योंकि देखते ही देखते कई सारे सोल्जर्स उन सभी को घेर लेते हैं पर तभी अचानक रॉबर्टा अपने बेटी पॉल को देखती है जो कि एक सोल्जर बन चुका था और गन लेकर सारे लोगों को यहां से निकाल रहा था रॉबर्टा बहुत ही ज़दा चिलाने लगी और अपने बेटे के पास जाने की जित कर रही थी इसलिए ब्रॉडी ने वहाँ पर एक स्मोक ग्रेनेट फेक दिया जिसी की चारो तरब धुआ फैलने लगा इसी मौकी का फायदा उठा कर रॉबर्टा तुरंती भागते हुए अपने बेटे पॉल के पास जाने लगी लेकिन जब रॉबर्टा अपने बेटे पॉल से मिलने के लिए और पास आती चली गई तब पॉल ने बिना कुछ सोचे समझी उसके उपर गूली चला दी और अपनी मदर को जान से मार दिया ये सारी चीजे देखकर वैन में मौझूद सभी के सभी लोग एकदम चौक गए थे वहाँ पर तो लोगों को कंट्रोल करनी के लिए और भी सारे सोलजर्स आ जाते हैं जिनका पूरी तरीके से ब्रेनवाश कर दिया गया था और अब वो अपने फैमली मेंबर्स को भी नहीं जानते लेगे नब उस जगह पर थोड़े ही देर में लियो और कई सारे लोग आ गए थे जो उन सोलजर्स को मार गिराते हैं और वैन में मौजूद सभी लोगों को अपने साथ लेकर चले जाते हैं लियो और उसकी टीम किसी भी तरीके से नैसी को मना कर दिया और लियो के पूरी टीम के साथ गाड़ी में बैठकर फॉरेस्ट की तरफ जाने लगे वहीं अब यहां फैसिलिटी के अंदर वैडी को अपनी चेमबर में डाल दिया गया था थोड़े ही दिर में वैडी के पास कमांडर आती है जो कि उसे एक वीडियो दिखा र लग गई वो तो अब उनके पास जाने की बिल्कुल भी सोचती ही नहीं वैडी को सच में इस बात से बहुत गुसा आ रहा था लेकिन उसे क्या पता था कि ये उसका ब्रेनवास करने की टेकनीक है अब वैडी भी ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दी रही थी और उसे सबसे बेस सोलजर बनना था सबसे पहले सारे बच्चों को गन लोड करने की प्रेक्टिस कराई जाती है जिसके अंदर वैडी ने सबसे पहले गन लोड कर दिया और उसे फायर भी करने लगी लेकिन तबी एक दूसरी लड़की खड़ी हो कर कहने लगती है कि वैडी ने जरूर च इंसिडेंट के बाद कमांडर ने वैडी का लेवल बाकी बच्चों से अलग कर दिया होता है यानि कि वो बाकी बच्चों से बहुत ही जादा जल्दी अपग्रेट कर रही है नेसी तो वापस लियो और उसके सभी साथियों के पास आ गई थी और अपना प्लान बताती है उ वो फैसिलिटी के एक पीछे के दरवाजे से अंदर घुसने का प्लान बना रहे थे चारली अपना लाप्टॉप लेकर कैमरा हैक करने के लिए वहीं बैट जाता है और वहीं दूसरी तरफ लियो नैसी के साथ लगातर फैसिलिटी के अंदर जाने लगा था धीरी धीरी जै Security System को चारली के सिस्टम से जोड दिया था अब चारली को पूरी तरीके से एकसेस होता है वहाँ के सारे कैमरास का जिसे कि वो हैक करके सबसे पहले बंद कर देता है अब यहाँ लियो और नैसी किसी भी तरीके से आगे बढ़ने लगे थे अपनी बेटी वेडी को बचाने के एक चेमबर में आने के बाद लियो नैसी से कहता है कि तुम अंदर जाकर अपनी बेटी को ढूंडो और मैं यहाँ पर सिक्योरिटी आफिसर से फाइट करता हूँ नैसी तुरंती उन चेमबर में अपनी बेटी वैडी को ढूंडने लगी तभी कुछी दिर के अंदर फाइनली उसे अपनी बेटी मिल जाती है नैसी इतने समय बाद अपनी बेटी को देखकर काफी खुश हो रही थी पर वैडी तो उठकर यही पूछ रही होती है कि आपने मुझे उन आफिसर के हवाले क्यों किया नैसी ने बहुत इमोचनल होकर कहा कि मुझे सिर्फ तुमारी फिकर थी और यहाँ पर सारे रिसूर्सिस तुमें अवेलेबल हो सकते थे इसलिए मैंने तुमें फैसलिटी के अंदर जाने दिया वैडी अपनी मदर की ये सारी बाते सुनकर पिगल जाती है और उसकी गले लग जाती है उसने अपनी मदर को माफ कर दिया था जिसके बाद वो दोनों वहाँ से बाहर निकलने लगी नैसी वेडी के साथ निकलते हुए लियो को देखती है जो काफी घायल पड़ा था और उसने दो सुलजर्स को मार गिराय होता है तब ही अचानक चारली उन्हें खबर दे रहा था कि तुम्हें बाहर निकलना पड़ेगा क्योंकि फैसिलिटी के अंदर कई सारे सुलजर्स लगातार घुसते जा रहे हैं तो उस जगह पर सुलजर्स नहीं बलकि बड़े बड़े ड्रोन्स होते हैं लियो को लगने लगा कि शायद ये ड्रोन्स अब उसे जान से मार देंगे लेकिन अगले ही मोमेंट में आचानक नैसी वहाँ पर आ गई और उस ड्रोन के उपर फायर करने लगी क्योंकि वो इस तरीके से लियो को मरने के लिए नहीं छोड़ सकती थी जिसके बाद नैसी लियो को लेकर तुरंत ही वहाँ से दूर भाग रही होती है वैडी भी या मौका मिलते ही चेंबर में मौजूद अपने ही जैसे कई सारे बच्चों को बाहर निकाल लेती है क्योंकि उन्हें भी एक तरीके से कैथ करके ही रखा गया था बाहर का रास्ता साफ था इसलिए वो सारे लोग जल से जल निकल जाते हैं सारे के सारे बच्चे भी अब आ गये थे दूसरी तरफ तो उस बूड़ी औरत के सारे मेंबर्स होते हैं जोकि सोलजर से फाइट करने के लिए रेडी हो चुके थे कुछी देर के अंदर लियो, चारली, नेसी और उसकी बेटी के साथ सारे लोग मौजूद हो जाते हैं एक जगव पर कुछी रेर के अंदर लियो, चारली और निसी अपनी वैन के अंदर वहाँ पर भी पहुच जाते हैं वैडी और फैसिलिटी में मौझूद सारे बच्चे भी आजाद हो गए थे लेकिन वो फैसिलिटी वाले सैनिक आस्मान में एक रेट फ्लेयर मार देते हैं जिसे फालो करते हैं वे कई सारे ड्रोन्स उनकी तरफ बढ़ रहे थे ये ड्रोन्स काफी ज़्यादा हाई टेक थे और इनके अंदर काफी वेपन्स भी मौझूद होते हैं अब देखने से लग रहा था कि सारे ड्रोन्स उन लोगों के उपर फायर करना स्टार्ट कर देंगे तभी वेडी उनकी सामने आ जाती है और वो जिस तरीके से पक्षी को कंट्रूल करने की कोशिश कर रही थी उसी तरीके से ड्रोन को भी करती है साथी साथ वो कुछ मंतर पढ़ रही थी जिससे कि वो सारे ड्रोन्स सैनिकों की बात मानते ही ही वेडी तो उनसे लगातार यही कह रही थी कि हमारे उपर हमला ना करें और जो गलत है उन्ही सजा दे अचानक सारे के सारे ड्रोंस out of control हो जाते हैं और वेडी और उसके साथियों के ओपर हमला करने के बज़ाए सैनिकों पर हमला करने लग जाते हैं सारे के सारे सैनिक अपनी जान बचा कर forest के काफी अंदर चले गये थे लेकिन एक सैनिक गन निकाल कर तुरंती फायर करने लग जाता है वेडी के उपर लेकिन नैसी ऐसा कैसे होने देती वो तुरंती अपनी बेटी के सामने आ जाती है और उसके कंदी पर गोली लग चुकी थी जिसके बाद लियो और उसके सभी दोस्तों ने उस अकेले सूलजर को भी जान से मार दिया ये अच्छी बात हुई कि गोली उसके कंदे पर लगी इसलिए नैसी की जान नहीं गई लेकिन अब सारे लोगों को विश्वास हो चुका था कि वेडी की पास कुछ सूपर नैचुरल पावर्स हैं जिससे कि वो उन लोगों में सबसे ज़्यादा स्पेशल हो गई थी और अब सभी के मन में एक होप जागने लगी कि वेस्ट में जो सीब जगा है वहाँ पर हमें वेडी बहुत ही अच्छी तरीके से लिकर जा सकती थी और अब वेडी, नेजी और गाउं की सारे लोग निकल पड़े थे वेस्ट की तरफ जहांपर वो अपनी जिंदिगी बड़े अराम से गुजार सकते थे और हमारी ये कहाणी यहीं पर खत्म हो जाती है आपको ये स्टोरी कैसी लगी? कमेंट सेक्चेन में बताना भूलना मत और अगर आपको मेरा एक्स्पनेशन एक परसन भी अच्छा लगा हो गया न वीडियो को लाइक है चानल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना मिलते हैं इसी तरीकी की मज़ेदार वीडियो में तब तक की लिप बबाए